कैंसर की जंग हार 65 साल की एक्ट्रस ने कहा इस दुनिया को अलविदा हम बात कर रही हैं बंगाली सिनेमा से लेकर कि बॉलिवुड तक अपने आधकारी से अपने नाम को रोशन करने वाली एक्ट्रस श्रीला मजूमदार की श्रीला मजूमदार जो काफी लंबे वक्त से कैंसर की लड़ाई से जूज रही थी अपनी जिंदगी की जंग हार गई और 65 साल की उम्र में श्रीला का निधन हो चुका है बताते चले कि श्रीला मजूमदार ने कई हिंदी सिनेमा में काम किया वो मिडाल, सेन, श्याम, बेनेगल और प्रकाश जहाद जैसी डाइरेक्टर्स के साथ फिल्मों में काम कर चुकी है श्रीला मजूमदार के निधन से पूरी फल्म इंडस्ट्री शोक में है और उनके परीजन सदमी में है परिवार में श्रीला मजूमदार की अब पती और उनका एक बेटा है श्रिला के पती ने बताया कि एक्टरस का पिछले तीन साल से इलाज चल रहा था कैंसर से चूज रही थी जन्वरी के शुरुआती वक्त में अस्पताल में भरती भी कराया गया था लेकिन बाद में वो घर पर आ गई थी श्रिला का निधन होने के साथ ही परिवार वाले काफे ज़ादा यहां तुख में हैं बताते चले कि श्रिला मजूमदार की निधन पर बंगाल के मुख्यमंतरी ममता बैनरची ने भी शोक जटाया है साथ ही उनकी काबीलियत और भारतिय सिनेमा में एहम रोल की तारीव भी की है उन्होंने एक्स पर लिखा कि आज दो पहर फिल्म एक्टरस श्रिला मजूमदार का निधन हुआ और इसकी खबर मिलते ही मैं दुखी ही श्रिला एक प्रसिद और शशक्त अदकारा थी जिन्होंने कई एहम भारतिय फिल्मों में कई उम्दा किरदार निभाए वो बंगाल फिल्म इंडस्ट्री के लिए बड़ी श्रती हैं हम उन्हें हमेशा याद करेंगे और उनके परिवार के प्रती मेरी संवेदा श्रिला मजूमदार ने 16 साल की उम्र से ही अक्टिंग करियर शुरू कर दिया था बाद में वो श्याम बेनिगल की फिल्म मंडी प्रकाश जहा की फिल्म दामूल और चोक में नज़र आई थी अपने करियर में उन्होंने स्मिता पाटिल नशिरुदीन शाह श्रबाना आजमी जैसे स्टार्स के साथ काम किया है